Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम Class 1 English Grammar का topic this, that, these, those पढ़ेंगे। हम समझेंगे कि इन चारों में क्या डिफरेंस होता है और इनको कैसे हम अलग-अलग जगह यूज करते हैं। और अगर आप Class 1 English Grammar का कोई और टॉपिक समझना चाहते हैं तो हमने अपने चैनल LearningNotebook पर Class 1 English Grammar का पूरा सिलेबस कवर करा हुआ है। आप उन वीडियोस को भी जरूर देखिए। आइए आज शुरू करते हैं this, that, these, those से। We use this, that, these and those to point to people, animals and things. तो हम this, that, these, those इन चारों को यूज करते हैं पॉइंट करने के लिए। क्या, किसको पॉइंट करने के लिए? पीपल को, एनिमल्स को या चीजों को पॉइंट करने के लिए। For example, this is a frog. देखिए ये एक फ्रॉग है। जब हमें ऐसे फ्रॉग को पॉइंट करना है, एक फ्रॉग को पॉइंट करना है और वो भी पास से, तो हम बोलेंगे this is a frog. हम यूज करेंगे दिस का। पर अगर हमें क्रोकोडाइल के बारे में बात करनी है, एक क्रोकोडाइल है, तो आप उसके पास तो जाएंगे नहीं, दूर से ही बात करेंगे ना उसके बारे में, तो आप कहेंगे दैट इज अ क्रोकोडाइल, यानी वो एक क्रोकोडाइल है। तो जब हमें किसी एक चीज के बारे में पास से बात करनी होती है तो हम दिस यूज करेंगे, और अगर हमें किसी एक चीज के बारे में दूर से बात करनी है तो हम उसके लिए दैट यूज करेंगे। अब अगर हमें एक से ज्यादा चीजों को पॉइंट करना है और वो भी पास से, तो हम यूज करेंगे दीज का। जैसे कि दीज आर फिशेस, ये फिशेस हैं। तो देखिए यहाँ पे हम एक से ज्यादा फिश के बारे में बात कर रहे हैं और वो भी पास से उनको पॉइंट कर रहे हैं, तो हम यूज कर रहे हैं दीज। अब अगर हमें एक से ज्यादा चीजों के बारे में दूर से बात करनी है, उनको दूर से पॉइंट करना है, तो हम यूज करेंगे दोज। जैसे कि दोज आर बर्ड्स, वो बर्ड्स हैं। एक से ज्यादा बर्ड है, राइट, और वो भी दूर है, हम दूर से उनको पॉइंट कर रहे हैं, तो हम यूज कर रहे हैं दोज। ठीक है, तो अब आपको समझ में आया कि कहाँ पे हमें दिस का यूज करना है, कहाँ दैट, कहाँ दीज और कहाँ दोज। तो दिस और दैट हम सिंगुलर चीजों को पॉइंट करने के लिए यूज करते हैं जब हमें एक चीज के बारे में बात करनी है, जबकि दीज और दोज हम प्लूरल चीजों के लिए यूज करते हैं जब हमें एक से ज्यादा चीजों के बारे में बात करनी है, जब हम दीज या दोज का यूज करेंगे।
तो दिस और these they are used to refer things which are close. तो दिस और दीज हम यूज करते हैं उन चीजों के लिए जो क्लोज यानी पास में होती हैं। And that and those are used to refer things which are far away. और जो दैट और दोज होते हैं इनको यूज करा जाता है उन चीजों को रेफर करने के लिए जो दूर होती हैं, फार अवे यानी जो दूर होती हैं। और फ्रेंड्स, हम एक एप्पल ले लेते हैं और हम उसको पास से पॉइंट कर रहे हैं या दूर से पॉइंट कर रहे हैं, उसके हिसाब से हम इनको यूज करेंगे this, that, these, those का। अब देखिए इधर ये जो एप्पल है ये हम इसको पास से पॉइंट कर रहे हैं, एक ही एप्पल है और वो भी पास से पॉइंट कर रहे हैं, तो हम यूज करेंगे दिस का। तो सेंटेंस हमने बनाया आई लाइक दिस एप्पल, मुझे ये एप्पल पसंद है। अब अगर मैं इसी एप्पल को दूर से पॉइंट करूं तो मैं क्या यूज करूंगी? मैं यूज करूंगी दैट का। आई लाइक दैट एप्पल, मुझे वो एप्पल पसंद है। ठीक है, अब एक एप्पल की जगह मैं तीन एप्पल्स ले लेती हूँ, एक से ज्यादा तीन एप्पल्स ले लिए और उन एप्पल्स को अब मैं पॉइंट कर रही हूँ पास से, तो मैं बोलूंगी आई लाइक दीज एप्पल्स, मुझे ये एप्पल्स पसंद हैं। ठीक है, अब इन्हीं एप्पल्स को, तीनों एप्पल्स को मैं दूर रख देती हूँ, दूर से पॉइंट कर रही हूँ, तो मैं बोल रही हूँ आई लाइक दोज एप्पल्स, मुझे वो एप्पल्स पसंद हैं। ठीक है, तो जब हमने पास से पॉइंट करा एक एप्पल को तो मैंने दिस यूज करा, पर जब उन, अब मैंने एक एप्पल को दूर से पॉइंट करा तो मैंने उसके लिए दैट यूज करा। जब मैंने एक से ज्यादा एप्पल्स को पास से पॉइंट करा तो मैंने दीज यूज करा, पर जब मैंने एक से ज्यादा एप्पल्स को दूर से पॉइंट करा तो मैंने दोज यूज किया। अब आइए हम एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज करते हैं। देखिए ये एक बुक है जिसको हम पास से पॉइंट कर रहे हैं, तो हम क्या यूज करेंगे? हम यूज करेंगे this. This is a book. अब अगर एक से ज्यादा बुक्स हो जाएं, तीन बुक्स हैं ये, उनको हम पास से पॉइंट कर रहे हैं तो हम क्या यूज करेंगे? These. These are books. अब अगर मैं एक बुक लूं और उसको मैं दूर से पॉइंट कर रही हूं तो मैं यूज करूंगी that. That is a book. और अब मैं अगर तीन बुक्स लूं और उनको दूर से पॉइंट करूं तो क्या यूज करूंगी मैं? Those. Those are books. Now look here, ये एक केक है, इसको मैं पास से पॉइंट कर रही हूं तो मैं यूज करूंगी this. This is a cake. अब इसी केक को अगर मैं दूर से पॉइंट करूं तो क्या मैं यूज करूंगी? I use that. That is a cake, वो एक केक है।
अब अगर हम कुछ चॉकलेट्स लें और उनके बारे में हम पास से बात करें, उनको शो करें हम पास से, तो क्या यूज होगा? These. These are chocolates. एक से ज्यादा हैं ये। अब इन्हीं चॉकलेट्स को अगर मैं दूर से पॉइंट करूं तो मैं यूज करूंगी those. Those are chocolate. ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको समझ आ गया है ना कि कैसे हम this, that, these और those का यूज करते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Now let's do another practice exercise. Fill in the blanks. तो यहाँ पे अभी हमें कुछ सेंटेंसेस गिवन हैं और हमें ऑब्जेक्ट गिवन है, किसके बारे में बात हो रही है, और ये बताया जा रहा है कि उसको दूर से पॉइंट करा जा रहा है या पास से, तो उसके अकॉर्डिंगली हमने this, that, these या those का यूज करना है। तो फर्स्ट यहाँ पे देखिए, डैश कार इज अमेजिंग। अब यहाँ पे जैसे कि हमें दिख रहा है कि एक कार है और उसको दूर से पॉइंट करा जा रहा है, ठीक है, सिंगुलर है और दूर से पॉइंट हो रहा है, तो हम लगाएंगे that. That car is amazing. Next, I like dash dog. अब इधर देखिए पिक्चर में सिर्फ एक ही डॉग है और उसको पास से पॉइंट करा जा रहा है, तो इसलिए हम यूज करेंगे this. I like this dog, मुझे ये डॉग पसंद है। Next, dash bananas are ripe. अब जैसे कि हम पिक्चर में देख रहे हैं कि यहाँ पे एक से ज्यादा बनाना की बात हो रही है और वो पास से पॉइंट हो रहे हैं, ठीक है, तो प्लूरल बनानाज हैं और पास से पॉइंट हो रहे हैं, इसलिए हम यूज करेंगे these. These bananas are ripe. Let's see the next one. Dash cookies look tasty. अब देखिए कुकीज, तीन कुकीज हैं यानी प्लूरल हैं और उन्हें हम दूर से पॉइंट कर रहे हैं, तो हम यूज करेंगे those. Those cookies look tasty, यानी वो कुकीज टेस्टी दिख रही हैं। Can you give me dash books. अब बुक्स है, ठीक है, सेंटेंस में भी हमें दिख रहा है कि प्लूरल बुक्स के बारे में बात हो रही है और पिक्चर में तो ऑब्वियसली दिख ही रहा है। और अब देखिए कि वो दूर से पॉइंट हो रही हैं, है ना, दूर से बुक्स को पॉइंट कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे those. Can you give me those books, क्या तुम मुझे वो बुक्स दे सकते हो। Next, dash pen is my favourite. देखिए सिर्फ एक ही पेन है इधर और उसको पास से पॉइंट करा जा रहा है, तो हम इधर लिखेंगे this. This pen is my favourite, यानी ये पेन मेरा फेवरेट है।
Dash oranges are sweet. Oranges, ठीक है, यानी प्लूरल हैं। देखिए तीन ऑरेंजेस हैं, प्लूरल हैं और उनको हम पास से पॉइंट कर रहे हैं, तो इसलिए हम यूज करेंगे these. These oranges are sweet, ये ऑरेंजेस मीठे हैं। Next, dash bus over there is very big. देखिए अब एक बस की बात हो रही है और उसको दूर से पॉइंट करा जा रहा है, तो इसलिए हम लिखेंगे that bus over there is very big. वो बस वहां बहुत बड़ी है, ठीक है। Now next one is look at dash birds up there. अब देखिए यहाँ पे बर्ड्स, प्लूरल बर्ड्स की बात हो रही है और उनको कहाँ से पॉइंट करा जा रहा है, दूर से, तो इसलिए हम those use करेंगे। Look at those birds up there. We should ask dash policeman for directions. एक ही पुलिसमैन है और उसको दूर से पॉइंट करा जा रहा है, तो हम लिखेंगे that. We should ask that policeman for directions. हमें उस पुलिसमैन को पूछना चाहिए डायरेक्शंस के लिए, रास्ते के लिए। Dash is my umbrella. अब देखिए एक अम्ब्रेला है और उसको पास से पॉइंट करा जा रहा है, तो हम लिखेंगे this, this is my umbrella, ये मेरी अम्ब्रेला है। Dash are my cup cakes. अब देखिए कितने हैं ये कप केक्स, एक से ज्यादा हैं, ये तो तीन कप केक्स हैं और उनको पास से पॉइंट कर रहे हैं, तो हम लिखेंगे these are my cup cakes, ये मेरे कप केक्स हैं, ठीक है फ्रेंड्स।